नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। हम आज जीन-जैक Rousseau के Education सिस्टम या उनके शिक्षा पर विचार को समझने की कोशिश करेंगे। ये क्वेश्चन आमतौर पर पूछा नहीं जाता है, लेकिन बहुत सारे कॉलेजेस में ये पढ़ाया जा रहा है। इसको मद्देनजर रखते हुए मैं भी आपको ये पढ़ा दे रहा हूँ, क्योंकि मैरी वुलस्टोनक्राफ्ट को जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो उनके मैं शिक्षा के विचार को बताऊंगा और उनका जो Education पर व्यू है ये आमतौर पर पूछ लिया जाता है क्वेश्चन में। और अगर आप Rousseau को अच्छे से समझे हुए होंगे तो फिर आप और बेहतर तरीके से उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये एमएड और बीएड में भी पढ़ना होता है, लेकिन ये मैं पॉलिटिकल साइंस पर्सपेक्टिव से बता रहा हूँ। बीएड वाले भी इसको देख सकते हैं, उनको भी समझ में आएगा, बट मैंने खुद नहीं बीएड किया तो मुझे बीएड का नॉलेज उतना है नहीं। तो चलिए आगे देखने का प्रयास करते हैं। देखिए, मैंने State of Nature को बताया था, Rousseau के State of Nature को। Rousseau के लिए State of Nature अर्थात प्राकृतिक अवस्था का ये मतलब नहीं था कि वहां राज्य नहीं थी, वहां कोई अथॉरिटी नहीं था। State of Nature का सरल मायने था Rousseau के लिए जहां साइंस नहीं थी, टेक्नोलॉजी नहीं था, सिविलाइजेशन नहीं था। और इस कारण से जो मनुष्य थे वह एक जानवरों जैसी, जानवरों जैसी बोलने का मतलब पॉजिटिव सेंस में वह बोल रहे हैं, मतलब एक नेचुरल लाइफ जिया करते थे, कोई आर्टिफिशियल लाइफ नहीं था उनका। आज लोगों का आर्टिफिशियल मुस्कान, लोगों का आर्टिफिशियल बिहेवियर है जो कि हमें नॉर्म्स, वैल्यूज के द्वारा मिलता है, है ना। उस समय इंसान नेचुरली रहा करता था, और जब इंसान एक नेचुरल बीइंग था जिसको वह नोबल सैवेज कहते हैं, तो उस टाइम में क्या था कि इंसान के अंदर दो जो फीलिंग्स थे वह फीलिंग बैलेंस्ड थे। इंसान सेल्फ प्रिजर्वेशन के बारे में भी सोचता था, सेल्फ प्रिजर्वेशन मतलब सेल्फ प्रोटेक्शन के बारे में, सेल्फिश भी था इंसान, कुल मिलाकर बोलने का मतलब इंसान सेल्फिश था, लेकिन साथ ही साथ उसके अंदर पिटी की भी भावना थी, सिंपैथी, दूसरों के लिए दया की भी भावना थी। यहाँ सेल्फिश का मतलब है रीजन, अर्थात इंसान के अंदर रीजन भी था, तार्किक क्षमता भी थी, और साथ ही साथ जो इंसान था उसके अंदर पैशन भी था। पैशन का मतलब एक तरह का जुनून, दूसरों की मदद भी करना है, दूसरों के लिए सिंपैथी भी रखना है। तो ये रीजन और पैशन अर्थात जो सेल्फिश बिहेवियर और जो सिंपैथी, ये दोनों के बीच में एक बैलेंस बना हुआ था। Reason and passion was at equilibrium. The feeling of selfishness और सेल्फ प्रिजर्वेशन और sympathy was at equilibrium. There was balance between these two feelings. लेकिन आगे हमें Rousseau बताते हैं कि जैसे जैसे समाज में Arts, Science और सिविलाइजेशन का विकास होता है, समाज की उत्पत्ति होने लगती है, नॉर्म्स आ जाते हैं, वैल्यूज आ जाते हैं, कस्टम्स आ जाते हैं, ट्रेडिशंस आ जाते हैं।
और इन सब के कारण क्या होता है कि इंसान में जो सेल्फिश नेचर है ना, ये दिन ब दिन बढ़ते जाता है, बढ़ते जाता है। मतलब इंसान का रीजन डोमिनेट करते जाता है और इंसान के अंदर जो पैशन है या फिर दूसरों के लिए जो दया की भावना, ये पूरी तरह से लुप्त हो जाती है, या अगर होती भी है तो बहुत कम होती है, डॉर्मेंट फॉर्म में कहीं मरी हुई है हमारे दिल के अंदर। तो इसीलिए Rousseau जो है वह साइंस और आर्ट्स को पसंद नहीं करते हैं। आपने कहा था कि मैंने साइंस और आर्ट्स के क्रिटिसिज्म को नहीं बताया है, मैंने ये चीजें बताई है पहले लेक्चर में भी। और एक दूसरा आप लोगों का डाउट है कि आपने डायरेक्ट डेमोक्रेसी उनका नहीं बताया, तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी के बारे में पूछेगा तो आपको General Will ही लिखना है, क्योंकि डायरेक्ट डेमोक्रेसी के कॉन्सेप्ट को General Will से ही वह अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। और साथ ही साथ मैं जब ये कहता हूँ कि Rousseau Popular Sovereignty को सपोर्ट करते हैं, तो इसका सिंपल सा मतलब आपको मैंने Rousseau के लेक्चर में बताया है कि Rousseau ये नहीं कहते कि तुम अपने सभी अधिकारों को किसी सोवरेन को समर्पित कर दो, नहीं, तुम अपने अधिकार अपने पास रखो और अपने अधिकारों का इस्तेमाल खुद से करो। तो इसी का मतलब Popular Sovereignty होता है। हॉब्स ने जैसे क्या किया था, कहा था कि चलो भाई अपने सारे राइट्स को तुम दे दो जाकर लेविएथन को। अब लॉक ने भी कहा था कि भाई तुम भी सभी राइट को जो है वो जाकर दे दो गवर्नमेंट को, तीन राइट्स को छोड़कर, है ना, राइट टू लिबर्टी और right to life and right to property. तो यहाँ पे Rousseau राइट को सबमिट करने के लिए नहीं कहते हमें, कहते हैं अपने राइट अपने पास रखो, आपस में मिलकर सभी लोग कानून बनाओ और उस कानून का पालन करो। मतलब जो कानून होंगे वह खुद तुम बनाओगे और तुम पे ही लागू होंगे, वह ज्यादा बेहतर है, है ना। डायरेक्ट डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं। तो ये सब चीजें मैंने बताई हैं पहले वाले लेक्चर में। और ऐसा नहीं पूछेगा क्वेश्चन कि Rousseau के डायरेक्ट डेमोक्रेसी को बताओ, और पूछेगा भी तो उसमें General Will के बारे में ही लिखना है, Social Contract और ये सब जो भी चीजें हैं। Popular Sovereignty भी पूछे तो General Will ही लिखो भाई, वही आंसर होगा। अब ऐसा नहीं कि आप General Will पर, General Will पर तो खैर चार पांच पेज लिख ही दोगे, ऐसा नहीं है कि आपसे पूछा जाएगा डायरेक्ट डेमोक्रेसी तो आप पांच पेज कोई भर देगा, पांच पेज क्या लिखोगे उसमें। तो इसीलिए सभी चीजों को आपको लिखना है। चलिए अब इस टॉपिक पे वापस आते हैं। तो कुल मिलाकर बात है कि जो रीजन जैसे जैसे डेवलप होता है वैसे वैसे इंसान स्वार्थी होते जाता है और लोगों के प्रति दया की भावना समाप्त होते जाती है। और ये जो मॉडर्न Education सिस्टम है, ये जो आधुनिक शिक्षा व्यवस्था हमारे समाज में है, ये क्या कर रही है? ये हमें साइंस, मैथ्स ये पढ़ाती है। मैं Rousseau के तरफ से उनकी तरफदारी करके बोल रहा हूं, मैं ऐसा नहीं सोचता। ये हमें साइंस और मैथ्स का ज्ञान देती है और साइंस, मैथ्स, आर्ट्स ये सब चीजें हमें करप्ट कर देती हैं, हमारे रीजन को काफी ज्यादा बढ़ा देती हैं और हमारे अंदर जो पैशन की जो भावना है उसको पूरी तरह से समाप्त कर देती है। इसीलिए Rousseau जो है मॉडर्न Education को नहीं लाइक करते। Rousseau के अनुसार मॉडर्न Education जो है वह इंसान को करप्ट करता है। क्यों? क्योंकि रीजन को डोमिनेट बना देता है और पैशन को सबड्यू कर देता है। Rousseau जो है वह पैशन को अधिक महत्व देते हैं। Rousseau कहते हैं कि मनुष्य के लिए पैशन काफी अधिक है। अगर हम रीजन के अगर रास्ते पर चलें, अगर उसकी बात माने, तो मनुष्य जो है अपने अंदर की क्षमता को कभी नहीं पहचान पाएगा। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देता हूं। ऋतिक रोशन, उनको कुछ बैक में समस्या थी, डॉक्टर ने कहा तुम डांस करोगे मर जाओगे। आपने सुना होगा कई बार इंटरव्यूज में वह बताते हैं। हकलाने की भी समस्या थी। अगर वह अपने रीजन की बात मानते, डॉक्टर रीजन से बता रहा था साइंस के हिसाब से, तो वह अपने पैशन को आज सुपरस्टार हैं, बन पाते क्या कभी? अब मेरी ही बात कर लीजिए, मैंने जब स्टार्टिंग में यूट्यूब चैनल शुरू किया था तो बहुत सारे ऐसे स्टैट्स हैं कि लाखों यूट्यूब चैनल भारत में बनते हैं और उसमें से बहुत कम परसेंट, एक परसेंट से भी कम मोनेटाइज होता है। तो उसके बाद क्या मैं यूट्यूब को छोड़ देता? तो अगर मैं रीजन की बात मानता तो मैं अपने पैशन को फॉलो नहीं कर पाता। मैं आज यूट्यूब में दस हजार सब्सक्राइबर आपके मदद से मैंने हासिल किए और भविष्य में हो सकता है लाख सब्सक्राइबर भी मेरे हो जाएं। तो मैंने अगर रीजन की सुनी होती तो मैं छोड़ देता, छोड़ो यार क्यों फालतू मेहनत कर रहे हैं, स्टार्टिंग में तो पांच दस व्यू आते थे हर एक लेक्चर पे। तो इसीलिए पैशन इंपॉर्टेंट है। एक और एग्जाम्पल देता हूं जो कि विवेक बिंद्रा सर देते हैं अपने मोटिवेशनल स्पीचेस में। पहले ये माना जाता था, मुझे डाटा सही से याद नहीं है, कि कोई इंसान जो है 400 मीटर 10 सेकेंड 15 सेकेंड ऐसा कुछ टाइम है, मुझे याद नहीं है, नहीं दौड़ेगा। अगर दौड़ेगा तो फिर उसका हार्ट अटैक हो जाएगा या मर जाएगा, ऐसा कुछ डॉक्टर्स बोला करते थे। तो लेकिन बहुत सारे इंसानों ने ऐसा करके दिखाया। डॉक्टर्स की बात अगर रीजन से मान पाते तो इतने वर्ल्ड रिकॉर्ड नहीं सेट किए जा सकते थे। बहुत सारे इंसान आज के 10 साल पहले तक इलॉन मस्क को कहा करते थे कि भाई ऐसा ऐसे कैसे होगा कि तुम एक रिसाइकलेबल, तुम एक ऐसा बना दो, एक स्पेसक्राफ्ट बना दो जो कि वापस जाएगा, फिर से उसको हम रीयूज कर सकते हैं। पर इलॉन मस्क ने करके दिखाया। तो अगर, या राइट ब्रदर्स, लोग हंसते थे उन पर कि अरे क्या बेवकूफ वाली बात कर रहे हो, प्लेन बनाओगे, ऐसी चीज जो हवा में उड़ेगी इंसानों को लेकर। अगर वह उस समय के रीजन के हिसाब से वही सही था। आज साइंस टेक्नोलॉजी बढ़ चुकी है, लेकिन उस समय के अगर हम तार्किक क्षमता की बात करें तो यही माना जाता था, यही तर्क था कि नहीं ऐसा चीज तो नहीं बनाया जा सकता। तो इसीलिए रीजन जो है इंसान को लिमिट कर देता है, इंसान के क्षमताओं को जो है सीमित कर देता है।
तो इसीलिए कहते हैं Rousseau. अब बहुत सारा आजकल फिर से रीजन वाली बात सुनो, गांव के बच्चे, हिंदी मीडियम के बच्चे हिंदू पेपर नहीं पढ़ सकते, आ, कैसे यूपीएससी क्रैक करेंगे? अगर रीजन की बात मानोगे फिर मत करो तैयारी। बहुत सारे ऐसे लोग हैं हिंदी मीडियम वाले, अरे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन जिन जिनके जो पिता थे वह पेट्रोल पंप पे काम किया करते थे, उन्होंने आईएएस बन के दिखाया। तो रीजन की बात सुनते नहीं, अमीर लोग ही बनेंगे जिनको कोई प्रॉब्लम ना हो, जिनको कोई टेंशन ना हो। तो इसीलिए रीजन को सपोर्ट नहीं करते Rousseau, रीजन के अगेंस्ट में है। अब आपको समझ में आया होगा कि रीजन खराब क्यों है, रीजन का एक दुष्प्रभाव भी है, ये हमें लिमिट करता है। तो यही चीज Rousseau कहते हैं। और Rousseau इसीलिए सिर्फ Education सिस्टम को ब्लेम करते हैं, मॉडर्न Education सिस्टम को, क्योंकि ये रीजन को ज्यादा तवज्जो देता है और हमारे पैशन को पूरी तरह से नकार देता है। लेकिन Rousseau पूरी तरह से Education सिस्टम को रिजेक्ट नहीं करते। ऐसा नहीं कि पढ़ो ही मत, ऐसा Rousseau नहीं कहते। Rousseau कहते हैं कि अगर हम एक सही तरीके से लोगों को शिक्षित करें तो उसके बाद हम लोगों को ऐसा बना सकते हैं, इस तरह से आर्टिफिशियली क्रिएट कर सकते हैं कि उनके अंदर रीजन और पैशन का समन्वय हो सके। There we can actually establish the equilibrium, the balance of the reason and passion within the individual by the right education system according to Rousseau. That is possible. This was also believed by Rousseau. और इसीलिए Rousseau जो है अपने Education सिस्टम को रखते हैं कि देख भाई, अगर इस तरह से बच्चों को पढ़ाएगा ना तो उनके अंदर रीजन पैशन दोनों बराबर मात्रा में होगी। अब वो एक बुक लिखते हैं, बुक का नाम है इमाइल। इमाइल सत्रह सौ बासठ में इसको ट्रीटीज ऑन Education भी कहा जाता है। और इसी में वह अपने Education सिस्टम को बताते हैं कि देखो इस तरह से लोगों को पढ़ाओ। अब यहाँ इमाइल का मतलब क्या है? तो इमाइल का मतलब है विद्यार्थी, वह बच्चा जिसको हमें एडुकेट करना है, एक छोटा सा बच्चा जिसका जन्म हो रहा है, कैसे कैसे पढ़ेगा। तो इमाइल का मतलब एक स्टूडेंट, एक छोटा सा बच्चा जो पैदा लिया और आगे पढ़ेगा, है ना, एक इंडिविजुअल है ये। तो इसलिए इमाइल बार बार बोलूंगा तो कंफ्यूज नहीं होना है। उसके बाद Rousseau आगे कहते हैं कि भाई देखिए, जब बच्चे का जन्म होता है तो बच्चे को तो जो ऑथर हैं नेचर के, अर्थात जो प्रकृति के जो निर्माता हैं, जो लेखक हैं, जो भगवान हैं, वहीं से सब कोई आते हैं। तो जब बच्चा जब पैदा लेता है, जब एक बच्चे का जन्म होता है, तो बच्चे के अंदर में रीजन और पैशन दोनों बराबर बराबर होता है। बच्चा जो है वह नेचुरल ही होता है, पैदा लेता है, तो ऐसा नहीं कि पहले से उसमें छल कपट, दूसरों के लिए द्वेष, ये सब भरा हुआ हो। लेकिन जब बच्चा जब बाकी समाज के लोगों के कांटेक्ट में आता है तो समाज तो करप्ट है Rousseau के हिसाब से, क्योंकि समाज में रीजन सिर्फ अपना अपना चल रहा है।
हम ज्यादा पैसा कमाए उसको नुकसान हो, ये चल रहा है समाज में। तो Rousseau कहते हैं तो भाई वैसे लोगों के कांटेक्ट में आएगा तो सिंपल सी बात है, बेड़ा गर्क होना ही है। फिर तो रीजन उसका डोमिनेट कर जाएगा, झूठ बोलना सीख जाएगा, आर्टिफिशियली स्माइल करना सीख जाएगा। तो इसीलिए Rousseau कहते हैं कि जो भी नेचर से आता है, मतलब भगवान के यहाँ से गुड होता है, अच्छा ही होता है, लेकिन बुरा बन जाता है मनुष्यों के हाथ में, मतलब मनुष्यों के कांटेक्ट में आके। और यही जब वो बुरा बन जाता है, जब अपना रीजन उसको डोमिनेट करता है, तो वो जो है अपना ही स्लेव बन जाता है, अपने प्रिजुडिस का स्लेव बन जाता है, स्लेव बन जाता है, दास बन जाता है अपने जो उसके, जो उसको क्या हिंदी में कह, कहते हैं मुझे याद नहीं आ रहा है, पूर्व आग्रहों का स्लेव बन जाता है, पूर्व आग्रहों का जो है वह दास बन जाता है। कि गरीब इंसान कभी अमीर नहीं बन सकता, मिडिल क्लास से, मतलब पैशन उसके अंदर होता नहीं है। तो एक जो इंसान है जब उसको हम लोग सभ्य बना देते हैं रीजनिंग सिखा सिखा कर, तो यह पूरी तरह से जीवन भर गुलामी की जिंदगी जीता है और बाद में मर भी जाता है गुलाम बन के, और हमेशा इंस्टीट्यूशंस के सबऑर्डिनेट ही रहता है, राज्य के सबऑर्डिनेट रहता है, समाज के सबऑर्डिनेट कहता है रहता है। लोग क्या कहेंगे, समाज क्या कहेगी, तो ये सब सोचकर अगर कोई अच्छा कार्य करना चाहता है वो नहीं करना चाहता। कोई अगर सोचता है कि नहीं हम सिंगर बनेंगे तो फिर यार सिंगर कैसे बन सकता है, या फिर बहुत सारे लोग आ, किसी किसी को पबजी बहुत अच्छा खेलने आता है, उसमें भी करियर है स्पोर्ट्स में, बट कैसे अपने पैशन को फॉलो करें, इतना रीजनिंग दिया जाएगा ना, इतना रीजन के बारे में बात किया जाएगा कि जिंदगी बर्बाद हो जाएगा, क्या करोगे, उसमें कोई जिंदगी नहीं है। अगर वो बेहतर है, अगर जाना चाहता है जाने दो। ई स्पोर्ट्स भी अपने आप में एक अपना इसका करियर है, इसलिए मैं मना नहीं करता। और, और मुझे पता है बहुत सारे गेमर्स मेरा वीडियो देखते हैं, पॉलिटिकल साइंस उन्होंने लिया है, एग्जाम के टाइम पर लेक्चर देखकर एग्जाम पास कर जाते हैं, कोई बात नहीं, अच्छी बात है, बुरा क्या है उसमें। तो ये सब चीजें हैं, समाज के सबऑर्डिनेट रहना, हमेशा दास की जिंदगी जीना, एक तरह से जो इंसान के अंदर ज्ञान है वो यही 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 सब चीजें सिखाता है, रीजन जो है यही सब चीजें सिखाता है, पैशन को पूरी तरह से समाप्त कर देता है। अब इसके बहुत सारे आर्ग्यूमेंट जो है विपक्ष में भी आ सकते हैं। मैं जब किसी थिंकर को पढ़ाता हूं तो मैं उनके विचार को पूरी तरह से रखने का कोशिश करता हूं। तो ये सब मैं नहीं बोल रहा है, ये सब Rousseau कहते अगर होते तो, ये चीज को समझिए, है ना। पर Rousseau ऐसा भी कहते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सही तरीके से अगर शिक्षा दोगे तो ये जो रीजन और पैशन का समन्वय है उसको बनाया जा सकता है। अब कहते हैं कि किस तरह से शिक्षा देना है, तो सबसे पहले वह कहते हैं कि जो इमाइल है, मतलब जो स्टूडेंट है, बच्चा है, उसका जब जन्म होता है तो उसको शिक्षा के लिए अपने गुरु के साथ गांव भेज दो, गांव के साइड, नेचर, प्रकृति के हवाले कर दो। कंट्री साइड मतलब गांव जहाँ पेड़ पौधे हैं, नेचर के बहुत करीब, ये सिटी के लाइफ से बहुत दूर, है ना। और यही एक गुरुकुल सिस्टम हमारे यहाँ एंशिएंट इंडिया में भी चलता था। जो गुरु हुआ करते थे, शिष्यों को लेकर जंगलों में रहा करते थे, नेचर के बहुत करीब रहा कर, आ, करते थे, प्रकृति के करीब रहा करते थे। कहते हैं Rousseau की जो इमाइल है उसको अपने पेरेंट्स से अलग कर देना चाहिए। इमाइल अपने गुरु के साथ जाए, कंट्री साइड में रहे, प्रकृति के करीब रहे, जंगलों में, गांव वाले माहौल में। और आपने ये सुना भी होगा, जो भारतीय दर्शन है उसमें कहा भी जाता है कि विद्यार्थी के पांच लक्षण होते हैं। काग चेष्टा, मतलब काग चेष्टा बको ध्यानम, स्वान निद्रा, अल्पहारी और गृह त्यागी, मतलब घर को भी छोड़ने वाला वो होना चाहिए। साथ ही साथ आगे ये भी Rousseau कहते हैं कि ट्यूटर की ये जिम्मेवारी बनती है कि वह इमाइल को पूरी तरह से ने-, नेचुरल इन्वायरमेंट में घूमने की, उससे इंटरेक्ट करने की, नेचर से पूरी तरह से उसको फ्रीडम दे, पूरी स्वतंत्रता दे। और 12 वर्ष के उम्र तक तो इमाइल को कोई पुस्तक ना पढ़ाई जाए, उसको किताबों से दूर रखा जाए, वह सिर्फ नेचर को देखे, नेचर का आनंद ले, नेचर को समझने की कोशिश करे। नेचर यहाँ मैं प्रकृति की बात कर रहा हूँ। ये पहला स्टेप है Rousseau के अनुसार, ये करना चाहिए। अब जब बच्चा जो है, यहाँ इससे ये मतलब है कि बच्चे को अगर रीजन सिखाना है ना, तो रीजन बच्चे को किताबों के थ्रू नहीं सिखाना है, रीजन बच्चे को सिखाना है इंपीरिकल अप्रोच से। जो बच्चा है, जो इमाइल है, वह तार्किक बनेगा तो वह तार्किक अपने अनुभव पर बनेगा, ना कि तुम किताब से उसे पढ़ाओगे कि देखो इसको तर्क कहते हैं। वह खुद तर्क सीख जाएगा अपने एक्सपीरियंसेस पर। तो वह इंपीरिकल रीजनिंग को सपोर्ट करते हैं, जो इंसान एक्सपीरियंस करके सीखे। तो ये चीज को आपको समझना है। फिर जब इंसान 12 से 15 के बीच का हो जाए, इमाइल जो है 12 से 15 के बीच का हो, तो उसको सिर्फ एक किताब सिर्फ पढ़वानी है, एक किताब पढ़वानी है जिसका नाम है रॉबिन्सन क्रूसोए। जो रॉबिन्सन क्रूसोए है ये एक नॉवेल है, इसे डेनियल डेफोए ने लिखा था 1719 में। तो ये नोवेल को ही सिर्फ स्टूडेंट को, इमाइल को देना है पढ़ने के लिए, रॉबिन्सन क्रूसोए। रॉबिन्सन क्रूसोए एक आपका, अगर इसका मैं समरी कहूँ तो एक बंदे की कहानी होती है जो कि बहुत सारे मुश्किलों का सामना करते करते समुद्र बहुत बार पार करता है। ये एक्चुअली इसलिए इमाइल को देने की बात की जा रही है ताकि इमाइल पैशन सीखे।
क्योंकि क्रूसोए के सामने जो रॉबिन्सन क्रूसोए जो कैरेक्टर होता है उसके सामने बहुत सारी ऐसी स्थिति आती है जब लगता है कि अब हम मर जाएंगे, पर रॉबिन्सन क्रूसोए नामुमकिन दिखने वाले चीजों से लड़ाई करके जीत जाता है। उसी प्रकार से जैसे राइट ब्रदर नामुमकिन होने वाले चीज जैसे प्लेन बनाकर दिखा दिया। तो ये जब पढ़ेगा ना इमाइल तो उसको समझ में आएगा अच्छा पैशन नाम की भी कोई चीज होती है। भले ही समाज कह रहा हो कि ये नामुमकिन है करना, लेकिन रॉबिन्सन क्रूसोए ने करके दिखाया ना, हम भी कर लेंगे। तो इसलिए इस बुक को पैशन को डेवलप करने के लिए जो है इस बुक को वो कहते हैं कि ये बुक को एक्सेस देना चाहिए इमाइल को। इमाइल पंद्रह साल तक, बारह से पंद्रह के बीच में ये रॉबिन्सन क्रूसोए को पढ़े और उसके बाद कुछ कुछ मैनुअल स्किल सीखे, जैसे कारपेंट्री सीखे और जैसे और भी कुछ मैनुअल स्किल सीखे, जैसे पॉटरी सीखे, जैसे बर्तन बनाना सीखे और भी बहुत सारी चीजों को सीखे, है ना। मैनुअल स्किल कुल मिलाकर कुछ हाथ में स्किल हो। आज हम लोग कहते हैं ना स्किलफुल इंडिया बनाना है, तो वही स्किलफुल इंडिया की बात कर रहे हैं कि किताबों से कुछ नहीं होगा, जब तक प्रैक्टिकल कुछ ज्ञान नहीं होगा, हाथ में कला नहीं होगा तो कुछ नहीं होने वाला। तो वो जो है वो तीन सौ साढ़े तीन सौ साल पहले जो है हमें Rousseau समझाने की कोशिश कर रहे हैं। आगे ये भी Rousseau कहते हैं कि पंद्रह साल के बाद क्या होगा कि जो इमाइल है वह किशोरा अवस्था में पहुंच जाएगा और किशोरा अवस्था में पहुंचेगा तो उसे सेक्सुअल अर्ज होगा जो कि नेचुरल है Rousseau के अनुसार। लेकिन ये जो है ये ट्यूटर का काम है, ये उसके गुरु का काम है कि उस अर्ज को, उस एनर्जी को, उसको कहीं और चैनलाइज करे, उसको अच्छे कामों में, कंस्ट्रक्टिव कामों में चैनलाइज करे। वो जो आपका जो आपका एडोलेसेंस अर्थात जो आपका किशोरा अवस्था का जो ऊर्जा है उसको आप सेक्सुअल अर्ज के लिए ना लगाकर आप अच्छे कामों में लगाओ। आप मानव के सर्विस में लगाओ, ह्यूमन कम्युनिटी जो जो मानव समाज है उसके सेवा के लिए, या फ्रेंडशिप लोगों से दोस्ती करने के लिए। तो ये जो है इस चीज को चैनलाइज करना, the energy, the the negative, the energy within the Emile which may take the negative strand that may be converted into the positive strand by the tutor. ये ट्यूटर का काम है। इस चीज को आपको समझ में आया होगा। उसके बाद जब वो पंद्रह साल का हो जाए और उसके ऊपर, जब पंद्रह साल का हो जाए और उसके ऊपर हो जाए तो पंद्रह साल के बाद उसको रिलीजन और फिलोसफी पढ़ाना है। फिर से बारह साल तक तो कोई किताब नहीं पढ़ाना है। बारह से पंद्रह के बीच में एडोलेसेंस का एज हो जाएगा उसका, पंद्रह और उसके बाद भी थोड़ा थोड़ा, बारह से पंद्रह के बीच में या उसके बाद भी एडोलेसेंस के एज में उसके सेक्सुअल अर्ज को जो है उसको कन्वर्ट करना है, चैनलाइज करना है किसी अदर फॉर्म में।
और पंद्रह के बाद, बारह से पंद्रह में मैंने बताया रॉबिन्सन क्रूसोए नोवेल पढ़ाना है, और उसके बाद पंद्रह के बाद रिलीजन और फिलॉसफी सिखाना है, दर्शन का ज्ञान और धर्म का ज्ञान उसे देना है। और एक बार Rousseau कहते हैं कि एक बार जब प्रकृति के गोद में खेला हुआ जो बालक है, जो बच्चा है, इमाइल है, धर्म को समझेगा, दर्शन को सीखेगा, तो वह नेचुरल ऑर्डर को समझ जाएगा। नेचुरल ऑर्डर को वह एक तरह से अपने अंदर जो है वह नेचुरलनेस डेवलप करेगा और एक मॉरल बीइंग बनेगा, एक अच्छा व्यक्ति बनेगा, एक नेचुरल व्यक्ति बनेगा जिसके अंतर, अंदर रीजन और पैशन दोनों का समन्वय हो, जिसके अंदर सेल्फ प्रिजर्वेशन, स्वार्थ और साथ ही साथ दूसरों के प्रति आ, आपका दया का भी भाव हो, दोनों दोनों चीज सीखेगा, उसके अंदर बैलेंस होगा। वह सिर्फ ना स्वार्थी होगा ना ही सिर्फ दूसरों के बारे में, एक बैलेंस होगा। समझ रहे हैं ना बात को? तो ये चीज होगा जब पंद्रह साल के बाद, पंद्रहवें साल में जब जो इमाइल है वो सीखेगा, सोलहवें साल में जब इंटर करेगा रिलीजन और फिलोसफी। तो तो यहाँ पे ये सब जो चीजें हैं मैंने ये शेफाली झा के बुक से ली हैं। तो शेफाली झा कहती हैं कि Rousseau जो है वह नेचुरल और पेनलेस ट्रांजिशन जो है इमाइल का हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं। एक बार नेचर को समझकर जब व्यक्ति उसके ऑथर को ढूंढेगा ना, तो उसके लिए बहुत आसान हो जाएगा। प्रक-, प्रकृति को समझने के बाद, प्रकृति में खेलने कूदने के बाद अगर हम प्रकृति के निर्माता को समझने की कोशिश करें तो काफी चांसेस हैं कि हम प्रकृति के निर्माता को अर्थात भगवान को बहुत जल्दी समझ जाएं। और उस समय जब Rousseau थे उस समय रिलीजन जो था वह डोमिनेंट था। और आज भी, आज भी अंतिम लक्ष्य क्या है? अगर भारतीय दर्शन देखें या आप कोई भी उसमें देखें दर्शन, आप इस्लाम को उठा लें, आप हिंदुइज्म को उठा लें, बौद्धिज्म को उठा लें, खैर बौद्धिज्म की तो बात छोड़ दीजिए, उसका थोड़ा अलग फिलॉसफी है। तो आपको अंतिम में जो परम सत्ता है, जिसको आप कोई भी नाम से बोलते हैं, आपको उन्हीं को प्राप्त करना है ना, यही तो अंतिम लक्ष्य है। और नेचर में आप नेचर के साथ समय बिताकर आप उनको सही से समझ पाइएगा, उस परम सत्ता को सही से समझ पाइएगा, और आपका पेनलेस ट्रांजिशन होगा। पेनलेस ट्रांजिशन माने आपको दिक्कत नहीं होगी उनको समझने में। तो ये चीज कहने की कोशिश कर रहे हैं हमारे सामने Rousseau. और कहते हैं कि अर्ली ट्वेंटीज में जब बीस इक्कीस साल का जब इमाइल हो जाए तो उसके बाद थोड़ा उसको सोशल ऑर्डर तब समझाना चाहिए, तब उसको समाज के बारे में समझाना चाहिए कि अच्छा देखो ये समाज है, पहले वो अपने अंदर एक नेचुरलनेस बना लिया, अब चांसेस बहुत कम है कि फिर से वह आर्टिफिशियल बने। अब आर्टिफिशियल तो इंसान बचपन से ही बनता है ना, तो जीवन भर आर्टिफिशियल रहता है। शुरू में ही नेचुरल बनेगा तो फिर अब नेचुरलनेस उसके अंदर रहेगा।
और उसके बाद उसको सोशल ऑर्डर थोड़ा बहुत सोसाइटी के बारे में बताया जाए कि देखो ऐसे सोसाइटी काम करता है, ताकि वह एक अच्छा सिटीजन भी बन सके, अच्छा नागरिक भी बन सके, ताकि वह समझ सके कि किस प्रकार से जो है काम होता है समाज में, है ना। और हर एक व्यक्ति अगर इसी प्रकार से इमाइल को जैसे पढ़ाया जाएगा, हर एक व्यक्ति अगर ऐसे ही रहेगा तो कोई कोई करप्ट होगा ही नहीं सोसाइटी में। अगर हर एक व्यक्ति को, जितने भी समाज में लोग हैं, इमाइल की तरह पढ़ाओगे तो सबके अंदर ना नेचुरलनेस रहेगा, तो सब दूसरों के बारे में भी सोचेंगे, अपने बारे में भी सोचेंगे, और वह मॉरल सिटीजन भी बनेंगे सोशल ऑर्डर को सीख कर। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पे वह फिर से General Will की बात करते हैं। यहाँ पर अगर इस तरह से अगर आप इमाइल को पढ़ाओगे तो इमाइल के अंदर कौन सा विल होगा, एक्चुअल विल होगा कि रियल विल होगा? तो जवाब है उसके अंदर रियल विल होगा। Rousseau के लेक्चर को देखिए, समझ में आएगा। और रियल विल से जो है इमाइल काम करेगा, व्यक्ति काम करेगा। क्यों रियल विल से काम करेगा? क्योंकि रियल विल से काम वही नहीं करता जिसके अंत, जिस, जिसके अंदर में डिसइक्विलिब्रियम होता है, इक्विलिब्रियम नहीं होता रीजन और पैशन का। यहाँ तो इमाइल को इस तरह से पढ़ाया लिखाया गया है कि उसके अंदर रीजन और पैशन दोनों का समन्वय है, तो इमाइल जो है वह रियल विल से काम करेगा। और अगर सभी लोग को इमाइल की तरह से पढ़ाया जाए और सभी रियल विल से काम करें तो General Will को हम लागू कर सकते हैं, और General Will को लागू करेंगे तो लोगों को दोबारा से वही स्वतंत्रता हम दे सकते हैं जो कि State of Nature में था। समझ में आ रहा है आपको? तो इस चीज को आपको समझना है। तो यही चीज यहाँ पे Rousseau कहते हैं कि इंडिविजुअलिज्म, इंडिविजुअलिज्म तो रहेगा ही इमाइल के अंतर्गत, इंडिविजुअलिज्म रहेगा उसके अंदर में कि हाँ मेरे भी कुछ स्वार्थ हैं और उसकी पूर्ति होनी चाहिए, लेकिन वह ये भी अपने दिमाग में रखेगा कि मेरे स्वार्थ बिना समाज के पूरे नहीं हो सकते, मेरे स्वार्थ और समाज दोनों बराबर हैं, और इसीलिए ये जो बैलेंस है वो बना रहेगा, वो हमेशा रियल विल के अंतर्गत ही काम करेगा। Rousseau का पहला लेक्चर देखें, ज्यादा समझ में आएगा ये रियल विल या एक्चुअल विल जो मैं कह रहा हूँ। तो ये चीज है। अम, आ, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। Rousseau ऐसे Education सिस्टम को क्यों एडवोकेट करते हैं? ताकि लोगों को नेचुरल बनाया जा सके, इस आर्टिफिशियल समाज में लोगों को नेचुरल बनाया जा सके। अब नेचुरल समाज तो नहीं ला सकते, अब जितना साइंस टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट हुआ अंडू तो नहीं कर सकते हैं सबको। जैसे कंट्रोल जेड, कंट्रोल जेड अपने सी टी आर एल और जेड की प्रेस करते हैं कंप्यूटर में तो सारा चीज अंडू हो जाता है, तो ऐसे तो नहीं किया जा सकता। तो ये जो आर्टिफिशियल समाज है, तो इस आर्टिफिशियल समाज में एक आर्टिफिशियल नेचुरलनेस को भी तो डेवलप किया जा सकता है।
नेचुरल बनाएंगे इंसान को, लेकिन आर्टिफिशियली। आर्टिफिशियली कैसे? तो ये सब जो जो स्टेप्स उन्होंने बताए इसको फॉलो करा के। और एक बार अगर एक आर्टिफिशियल जो है इस समाज में एक नेचुरल बीइंग बन जाएगा, वो भी आर्टिफिशियली ही क्रिएट किया जाएगा उसको, लेकिन अगर वह नेचुरल बनेगा तो उसके अंदर रियल विल होगा, रियल विल होगा तो General Will को हम अप्लाई कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये जो कॉन्सेप्ट है क्लियर हो रहा होगा। लेकिन यहाँ पे देखिए प्रॉब्लम क्या है। Rousseau जो है ना वह जेंडर इनइक्वालिटी की बात कर देते हैं। यहाँ जो इमाइल है ना, इमाइल सिर्फ और सिर्फ यहाँ एक बॉय को डिनोट करता है, गर्ल को डिनोट नहीं करता। Rousseau कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ लड़कों को ही शिक्षा देनी चाहिए। Rousseau कहते हैं कि जो मेन है उसी के अंदर रेशनैलिटी होती है, उसी के अंदर सिर्फ तार्किक जो तार्किक जो क्षमता है उसको डेवलप कराया जा सकता है। जो वीमेन है उसका तो कैरेक्टर जेंटलनेस है, बहुत सॉफ्ट होती है, ओबीडियंस, लोगों की आज्ञा मानना, और सेक्सुअलिटी एक सेक्स ऑब्जेक्ट के रूप में Rousseau बता देते हैं, जिसका काम है सिर्फ बार बार रिप्रोडक्शन करना, रिप्रोडक्शन करना। तो ये जो है ना, यहाँ पे Rousseau थोड़ा गलत कर देते हैं और इसी कारण से मैरी वुलस्टोनक्राफ्ट उनको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करती हैं। कहती हैं कि विमेन भी उतना ही रैशनल है जितना मैन है, और विमेन जो है ना उनको ह्यूमन बीइंग की तरह ट्रीट करो, सेक्सुअल बीइंग की तरह ट्रीट ना करो, मानव की तरह ट्रीट कर लो, सेक्स ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट ना करो हमें। और मैरी वुलस्टोनक्राफ्ट ये भी कहती हैं कि जो आपको अभी देखने में लगता है कि मेन ज्यादा रैशनल है, उस समय की मैं बात कर रहा हूं जब मैरी और Rousseau थे, है ना, तो मेन ज्यादा रैशनल है और विमेन जो है वो कम रैशनल है। तो इसका सिर्फ एक ही कारण है, विमेन को हमने शिक्षा नहीं दी। विमेन का सोशलाइजेशन, सोशलाइजेशन मतलब लर्निंग ऑफ वैल्यूज, विमेन को जिस प्रकार से हमें सोशलाइज किया है, हमने हमने समाज के बारे में सिखाया है, जिस प्रकार से विमेन की समाजीकरण हुई है वह अलग तरीके से हुई है और शिक्षा भी अलग दिया गया है या दिया ही नहीं गया। इसीलिए विमेन का अंदर हम ये सब कैरेक्टर्स को देखते हैं। अगर विमेन को अगर सेम सोशलाइजेशन दिया जाए, उसी तरह से पाला पोसा जाए जिस तरह से एक लड़के को पाला पोसा जाता है, और उसी तरह का शिक्षा व्यवस्था दिया जाए, तो विश्वास मानिए, मेरी ऐसा कहती है, जो कि सच है, मतलब मैं मेरी के तरफ से बोल रहा हूं कि विश्वास मानिए कि मेन और विमेन दोनों इक्वली पोटेंट हैं, दोनों के अंदर वही रेशनैलिटी है। हाँ, मेरी इस बात को एक्सेप्ट कर लेती हैं दैट Women are not physically superior than men, there is some superiority. अगर फिजिकल सेंस में देखा जाए तो थोड़ा ताकतवर तो होते हैं फिजिकल तौर पर, शारीरिक तौर पर पुरुष ताकतवर होते हैं, पर इसका ये मतलब नहीं कि जो शारीरिक तौर पर ताकतवर हो वो मानसिक तौर पर भी ताकतवर होगा, मजबूत होगा, ये मैरी कहती हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा ये जो Education सिस्टम पर जो विचार है। और इसके बाद हम मैरी वुलस्टोनक्राफ्ट का Education सिस्टम को पढ़ेंगे और वो ज़्यादा बेहतर है, ज़्यादा रैशनल देखने में लगता है। और मुझे तो मैरी वाला ही पसंद है, मुझे Rousseau वाला पसंद है नहीं Education सिस्टम, क्योंकि Rousseau का काफ़ी ज़्यादा आइडियलिस्टिक हो जाता है, मुझे पसंद नहीं Rousseau का। पर कुछ कुछ चीज़ें हैं, इससे हम लोग सीख सकते हैं और आज के Education सिस्टम में अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैनुअल स्किल सिखाना बहुत अच्छी चीज़ है, तो ये सब चीज़ें हैं। बट फिर भी मोटे-मोटे तौर पर देखा जाए तो मैं एक्सेप्ट नहीं करता इस चीज़ को, और मैरी के Education सिस्टम को मैं बहुत ज़्यादा खुद से लाइक करता हूँ, बहुत पसंद है मुझे। तो जब मैं मैरी को पढ़ाऊंगा अगले लेक्चर में तो आपको और बेहतर तरीके से उनके बारे में भी समझ में आएगा। और उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा। नोट्स अवेलेबल हैं सेमेस्टर फाइव सेमेस्टर सिक्स के पूरी तरह से, आप परचेस कर सकते हैं। जो नंबर है वो स्क्रीन पर भी डिस्प्ले हो रहा है नीचे में, और साथ ही साथ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा WhatsApp number. Please only WhatsApp, don't call, because थोड़ा शेड्यूल बिजी होता है। मुझे उम्मीद है आप समझेंगे। लेक्चर पसंद आए लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले लेक्चर के साथ।